हाई आप सबको पता है कि कल मेरा बर्थ दे था इसी वज़े से मैंने अपने बर्थ दे के लिए एक फेशियल घर पर ही किया था बर्थ दे गलोव आपके लिए तो वो फेशियल मैंने किस तरह किसे किया है वो में आज आप लोगों किसा शेयर करने वाली हूँ So you can see, एक अलग सा glow मेरे face पर आगया है So सबसे पहले आपको चाहिए कच्छा दूद, उसे आप एक बाउल में ले लीजिए और एक cotton बाउल को dip कर लीजिए उस कच्छी दूद में और इसे अपने face को wipe कर लीजिए कच्छा दूद बहुत अच्छी तरीकी से आपके face को cleanse करता है clean करता है, किसी भी तरीकी का dirt को remove करता है मेरे face पर अभी कुछ भी make-up या कुछ भी dirt नहीं है तो आप लोग देख सकते हैं, यह कितने अच्छी से थोड़ा बहुत dirt था उसे भी निकाल दिया है आपको सबसे पहले facial करने से पहले अपने face को अच्छी से clean करना है तो इस तरीके से मैंने अपने face को clean किया अब फिर आपको कच्छी दूद में mix करना है थोड़ा सा चावल का आटा मतलब rice flour और उसे mix करना है अच्छी तरीके से यह एक scrubbing agent है तो यह scrubber की थारा काम करेगा आपके face से जो भी dead skin cells है जो भी black hairs, white hairs है उसे अच्छी तरीके से remove करता है और एक smooth and supple skin देता है तो आप इसे अगर आपके skin acne prone है pimple prone है या फिर skin normal dry है तो आप इसे definitely इस्तिमार कर सकते हैं क्योंकि यह बहुत जादा mild है आपके skin पर बिल्कुल भी cuts वगएरा नहीं छोड़ता लेकिन हाँ अगर आपके skin में acne या pimple की problem है तो आप इसे ज्यादा इस तरीके से मत रब किजिए मेरे skin पर भी pimple वगएरा नहीं है तो मैंने इसे अच्छी से रब किया है कच्छा दूद कच्छा दूद बहुत अच्छा है हमारे skin के लिए हमारे skin complexion को brighten करता है skin को बहुत जादा soft बनाता है सिर्फ और सिर्फ dry skin के लिए ही नहीं oily skin के लिए भी कच्छा दूद काफी अच्छे से work करता है dark spots को remove करता है in fact after using this facial मैंने instantly अपनी skin पर एक अलग सा change notice किया है just because मैंने कच्छा दूद इस्तमाल किया है क्योंकि बाकी सारे ingredients basic है और ये जो facial है ये आप easily under 10 rupees complete कर सकते है क्योंकि बहुत ही कम quantity में ingredients चाहिए ये जो aloe vera gel है ये वाओ का aloe vera gel मैंने इस्तमाल किया है but अब घर पर जो aloe vera leaf है उसे कट करके सिर्फ जेल को निकाल कर उसे अपने face पर massage कर सकते है ये massaging techniques अगर आप follow करेंगे तो इससे blood circulation improve होता है skin पर एक अलग सा glow आता है so third step is this massaging step जिससे की बहुत ही जादा difference नजर आएगा आपके skin पर जो भी treatment आप करेंगे अपने neck पर जरूर उसे भी करना क्योंकि मैंने scrubbing भी neck पर की है अभी massage भी मैं neck पर कर रही हूँ and you can see that glow on my face next is face pack तो मैंने यहाँ पर wild turmeric मतलब कस्तूरी हल्दी लिया है फिर मैंने basin add किया है and मैंने muletani mitty powder जो alps goodness का आता है उसे मैंने इस्तिमाल किया है आप किसी भी muletani mitty powder को ले सकते है else को ने इसका orange powder भी मैंने इस्तिमाल किया है आपके पास lemon है normal lemon तो उसे भी आप squeeze कर सकते हैं अगर orange powder नहीं है lastly मैंने कच्छा दूद इसमें add किया है and फिर इस mixture को अच्छी से mix कर लिए और अपने face पर इसे evenly apply किजिए आप चाहते है तो जो aloe vera gel से आपने massage किया है उसे आप किसी भी cotton pad से wipe कर सकते हैं या फिर आप चाहते है तो उसे wash कर लेजिए उसके बाद dry face पर इस pack के mixture को apply किजिए थोड़ा सा watery kind of mixture हो गया है मेरा वाला आप चाहते है तो थोड़ा सा thick mixture भी रख सकते हैं यह जो face pack है इसमें जो भी ingredients मैंने add किया है सारी basic ingredients है लेकिन काफी अच्छी से काम करता है और कच्छा दूल इस्तमाल करने की वज़े से और भी अच्छा सा glow provide करता है और भी brighten करता है आपके face को तो आप इस facial को जरूर try करना क्योंकि मैंने अपने birthday से कुछ दिनों पहले इस facial को try किया था क्योंकि आपको minimum two to three days लगते है facial का जो result है उसे enhanced होने में तो मैंने इसे एक हफ़ते पहले किया था अपने birthday का मेरा birthday कल था तो मैंने एक हफ़ते पहले इस facial को किया था और मुझे काफी अच्छा result मिला है तो आप definitely अपने घर में इस facial को try कर सकते है बहुत ही easy है steps बहुत ही ingredients भी काफे जाद अफोरडबल और easy है यह बहुत ही कम टाइम लगता है जस्ट 10 मिनिट के अंदर आपका यह pack सूख जाता है फिर scrubbing वगरा में 5 या 6 मिनिट लगता है तो 15-20 मिनिट के अंदर आपका यह facial process complete हो जाता है इसे men also can use women के लिए भी काफी अचा है और teenager के लिए भी काफी अचा है आपको छोड़ देजिए उसके बाद wash off with normal water and then just see the magic आप लोग देख सकते हैं मेरे face कितनी जादा brightened हो चुकी है और face काफी जादा smoother and softer feel हो रही थी मुझे so yeah that's it for today's video, video पसंद आए तो make sure आप इस video को like करे, share करे और don't forget to subscribe to my channel, bye everyone